हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? हमारा आज का टॉपिक है Memory Hierarchy. तो एक्चुअली हायरार्की का मतलब होता है, या अगर हम Memory Hierarchy बोलें तो यहाँ हम पढ़ने वाले हैं एक पिरामिड स्ट्रक्चर। इस पिरामिड स्ट्रक्चर में हम क्या करेंगे, डिफरेंट लेवल्स ऑफ मेमोरी को अरेंज करेंगे और उसमें देखेंगे कि किस बेसिस पे एक मेमोरी दूसरी मेमोरी से डिफरेंट होती है। अगर आपको लास्ट लेक्चर याद होगा तो हमने उसमें देखा था कि हम computer systems में एक टाइप की मेमोरी को इस्तेमाल नहीं करते, हम मेमोरी के लेवल्स लगाते हैं और हर एक लेवल डिफरेंट होता है एक दूसरे लेवल से कुछ फैक्टर्स पे, लाइक वो डिफरेंट होता है कॉस्ट को लेके, डिफरेंट होता है एक्सेस टाइम को लेके, और डिफरेंट होता है स्टोरेज कैपेसिटी को लेके। तो मैं यहाँ पे कैपेसिटी लिख देती हूँ, एक्चुअली ये है स्टोरेज कैपेसिटी। चलिए, मतलब कोई लेवल किसी दूसरे लेवल से ज्यादा महंगा या सस्ता होगा, कोई फास्ट एक्सेस करवा देगा, कोई स्लो एक्सेस करवाएगा, कहीं पे स्टोरेज कैपेसिटी ज्यादा होगी, कहीं कम होगी, तो उस बेसिस पे एक पिरामिड स्ट्रक्चर बनता है। तो चलिए देखते हैं इस पिरामिड स्ट्रक्चर को। ये जो स्ट्रक्चर होता है इसमें जो सबसे ऊपर होता है वहां होते हैं हमारे रजिस्टर। रजिस्टर्स को हम सीपीयू रजिस्टर भी बोलते हैं और ये होते हैं हमारे बाइट में। हमने बाइट ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ था, इसीलिए मैंने लास्ट लेक्चर में मेमोरी यूनिट को डिस्कस कर लिया था। तो यहाँ पे मैं बाइट, किलोबाइट, एमबी, जीबी, टीबी इसका इस्तेमाल करूंगी। तो अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन है कि ये क्या होते हैं, आप प्रीवियस लेक्चर एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद हमारा जो सेकंड आता है उसमें होती है हमारी cache memory. Cache memory हमारी केबी या फिर एमबी में होती है। नेक्स्ट जो लेवल है वो हमारा होता है cache memory के बाद Main Memory. अब अगर साइज पूछा जाए Main Memory का तो ये होता है जीबी में, जीबी गीगाबाइट, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है इसको। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट आता है वो हमारा यूएसबी या फिर फ्लैश मेमोरी होती है। और यूएसबी और जो फ्लैश मेमोरी होती है उसका साइज भी हमारा जीबी में ही होता है।
और इसके बाद जो नेक्स्ट है वो हमारा होता है मैग्नेटिक डिस्क। तो यहाँ हम लिख देते हैं मैग्नेटिक डिस्क। और अगर अब पूछा जाए कि इसका साइज क्या होता है तो इसका साइज टेराबाइट में होता है। एंड लास्ट जो मैग्नेटिक डिस्क है यहाँ पे इसको हम हार्ड डिस्क भी कह सकते हैं, तो मैं यहाँ पे बस हार्ड डिस्क ऐसा कुछ मेंशन कर देती हूँ, दोनों एक ही है। इसके बाद जो हमारा लास्ट पिरामिड स्ट्रक्चर में आता है वो होगा हमारा मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप, चलिए इसको यहाँ से थोड़ा सा रिमूव कर देते हैं, ये ज्यादा बन गया था। और यहाँ इस पिरामिड स्ट्रक्चर को बंद करते हैं। अब इसका साइज तो रह ही गया, तो इसका साइज होता है हमारा पेटाबाइट में या फिर एक्साबाइट में, ये हमने सब डिस्कस किया हुआ है। अब थोड़ा सा और डिटेल में अगर डिस्कस करें कि इनमें से कौन सी जो हमारी मेमोरी है वो इंटरनल है और कौन सी सेकेंडरी है, कौन सी प्राइमरी है, तो हमारे जो रजिस्टर और कैश होती हैं वो हमारी आती हैं इंटरनल स्टोरेज में। अगर हम बात करते हैं इस मेन मेमोरी की तो ये होती है हमारी प्राइमरी स्टोरेज, तो हम यहाँ लिखते हैं इसको प्राइमरी स्टोरेज। उसके बाद हमारी यूएसबी या फिर फ्लैश मेमोरी और मैग्नेटिक डिस्क या फिर हार्ड डिस्क हमारी आती है सेकेंडरी स्टोरेज में, तो ये दोनों है हमारे सेकेंडरी स्टोरेज। और लास्ट जो हायरार्की है इस पिरामिड में, या अगर हम बात करें मेमोरी हायरार्की में, जो लास्ट है वो हमारा होता है मैग्नेटिक टेप, और मैग्नेटिक टेप हमारा कहलाता है टर्शरी स्टोरेज। ये सब कुछ कॉस्ट, एक्सेसिंग टाइम और कैपेसिटी के हिसाब से इस पिरामिड में फिक्स किया गया है। आपको स्क्रीन पर एक चार्ट दिखाई दे रहा है, एक बार उसको समझ लेते हैं कि किसका एक्सेस टाइम कितना होता है। तो अगर बात करते हैं रजिस्टर की, तो रजिस्टर का जो एक्सेस टाइम होता है वो वन नैनो सेकेंड होता है। अगर हम बात करें cache memory की तो ये है टेन नैनो सेकेंड। अगर हम बात करते हैं मेन मेमोरी की तो इसका जो एक्सेस टाइम होता है, या हमारा अप्रोक्सीमेटली हम बात कर रहे हैं यहाँ पे सबकी, तो अगर मेन मेमोरी की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो एक्सेस टाइम है वो हंड्रेड नैनो सेकेंड जाता है। अगर हम यूएसबी या फिर फ्लैश ड्राइव मतलब कि हम सेकेंडरी मेमोरी की बात कर रहे हैं तो ये हमारा होता है वन म्यू एस और माइक्रोसेकेंड। और हमारा ये जो मैग्नेटिक डिस्क है उसका साइज हमारा टेन ये एम एस होता है और मैग्नेटिक टेप का साइज हंड्रेड एम एस है।
तो ये हमारा एक्सेस टाइम है। इस बेसिस पे आप ध्यान से देखिए, ये जो हमारा रजिस्टर है ये फास्टेस्ट है, ये फास्टेस्ट मेमोरी होती है और हमारी जो मैग्नेटिक टेप है वो कैसे होंगे, स्लोएस्ट होंगे। मतलब हायरार्की में अगर देखा जाए तो जैसे हम नीचे से ऊपर जाते जाएंगे हमारी जो स्पीड है या एक्सेस टाइम अगर हम बोलें एक्सेस टाइम, तो ये हमारा कम होता जाएगा। और अगर हम बात करते हैं सबसे नीचे तो एक्सेस टाइम सबसे ज्यादा लगेगा। तो ये हो गया हमारा पहला फैक्टर एक्सेस टाइम का। अब अगर हम बात करते हैं कैपेसिटी की, तो कैपेसिटी भी मैंने यहाँ पे लिखी हुई है और इस कैपेसिटी को हमने मेमोरी यूनिट जब पढ़ा था तो हमने समझा था किसमें कितना है। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा कैपेसिटी हमारी मैग्नेटिक टेप की है, क्योंकि ये पेटाबाइट और एक्साबाइट। अब ये पेटाबाइट और एक्साबाइट कौन यूज करता है? जैसे फेसबुक, गूगल, अमेजन, ये सब बहुत बहुत बड़ी कंपनीज जो हैं वो हमारे पेटाबाइट और एक्साबाइट स्टोरेज का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात कर रहे थे कैपेसिटी की, तो उस बेसिस पे अगर आप इधर देखें तो उस बेसिस पे जो हमारा कैपेसिटी के बेस पे सबसे कम कैपेसिटी जो लो स्टोरेज रहेगा या हम सबसे स्मॉल स्टोरेज रहेगा वो रहेगा किसमें, रजिस्टर में। और जैसे जैसे हम इस पिरामिड में नीचे जाते जाएंगे वैसे वैसे हमारा जो स्टोरेज है वो बढ़ता जाएगा। तो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा हम स्टोर कर पाएंगे मैग्नेटिक टेप में। मैंने यहाँ पे साइज भी इसीलिए मेंशन कर दिया था ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब हमारा जो थर्ड फैक्टर है वो आता है कॉस्ट का। ऑब्वियसली कोई चीज अगर हमें फास्ट एक्सेस दे रही है तो वो कैसी होगी, अच्छी होगी, और अच्छी चीज हमेशा महंगी आती है। तो उसी बेसिस पे याद रखिएगा कि जो रजिस्टर है इसका जो कॉस्ट होती है वो सबसे ज्यादा होती है। अगर हम कॉस्ट बेसिस की बात करते हैं तो अगर हम Memory Hierarchy में नीचे जाते हैं तो लोएस्ट कॉस्ट या फिर जो चीपेस्ट होती हैं वो हमारे मैग्नेटिक टेप या टर्शरी स्टोरेज होते हैं, और हम अगर ऊपर जा रहे हैं तो हाईएस्ट कॉस्ट या सबसे महंगे हमारे रजिस्टर आते हैं। तो इस बेसिस पे हमने Memory Hierarchy को इसमें डिवाइड किया हुआ है तीन फैक्टर्स में। इस बेसिस पे हम लेवल्स में मेमोरी को डिवाइड करते हैं। तो चलिए इस हायरार्की को एक बार कंक्लूड कर लेते हैं। तो इस पिरामिड में जो सबसे ऊपर रजिस्टर है, फर्स्ट जो हमारा लेवल है इस पिरामिड का वो रजिस्टर है, उसका जो कॉस्ट है वो सबसे ज्यादा है। और पिरामिड में हम जैसे जैसे नीचे जाते जाएंगे हमारी जो कॉस्ट है वो कम होती जाएगी। हम बात करते हैं सेकेंड फैक्टर की जो है एक्सेस टाइम। तो एक्सेस टाइम में पिरामिड में जो सबसे ऊपर रजिस्टर है उसका एक्सेस टाइम सबसे कम होगा, और जैसे जैसे हम नीचे जाते जाएंगे हमारा जो एक्सेस टाइम है वो बढ़ता जाएगा।
लास्ट है हमारा कैपेसिटी, और कैपेसिटी का भी हम ऐसे ही कुछ डिस्कस करते हैं कि जो पिरामिड में सबसे ऊपर है उसकी कैपेसिटी सबसे कम होगी, मतलब register smallest amount of data को होल्ड कर पाएंगे। एंड इन कंपैरिजन टू हमारा जो पिरामिड है लास्ट में, हायरार्की में जो लास्ट है दैट इज मैग्नेटिक टेप, तो उसका जो कैपेसिटी होगा वो लार्जेस्ट होगी, सबसे ज्यादा डेटा हम मैग्नेटिक टेप में ही स्टोर कर पाएंगे। तो आज हमने देखा कि Memory Hierarchy क्या होती है, हमने देखा कि जो Memory Hierarchy है उसको, हमारी जो मेमोरी है एक्चुअली हमने उसको लेवल्स में, डिफरेंट लेवल्स में डिवाइड किया हुआ है। फैक्टर मैंने आपको बताए cost, access time and storage capacity, क्योंकि कंप्यूटर में ऐसा नहीं होता कि हम पूरा प्रोग्राम एक ही मेमोरी के साथ एग्जीक्यूट करवा लें। हमें कई बार कॉस्ट अच्छी चाहिए, आई मीन कई बार स्पीड अच्छी चाहिए होती है, कई बार हमारा स्पीड उतना फैक्टर नहीं होता, हमें स्टोरेज अच्छा चाहिए होता है। तो उस बेसिस पे एक Computer systems को हम एक मेमोरी, एक टाइप की मेमोरी में नहीं बना सकते, हमें लेवल्स में मेमोरी को डिवाइड करना होता है अकॉर्डिंग टू आवर रिक्वायरमेंट, और रिक्वायरमेंट आपको बोर्ड पे दिख रही है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक Memory Hierarchy.